गाइज, saksoft के शेयर में अभी के टाइम पे 10% की मंदी दिख रही है। देख सकते हैं 22 घंटे पहले की न्यूज़ क्या है, दो दिन में 33% की तेज़ी, रॉकेट की स्पीड में बढ़ा जा रहा है शेयर, आज 17% उछला भाव। अगली न्यूज़ भी देखेंगे तो Saksoft share soars 33% in two days. तो शेयर में ऐसा क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ, यही है इसका रीज़न। ये आगे हम लोग डेली कैंडल के चार्ट पे यहाँ पे देख सकते हैं क्या हुआ था। अगर मैं इसे थोड़ा बड़ा कर दूं तो यहाँ पे आपको सब कुछ क्लियर दिखेगा। ये डेली कैंडल्स का चार्ट है गाइस, ठीक है। तो ये पिछले दिन का ग्रीन देखिए, उसके पिछले दिन का ग्रीन देखिए, देखिए ये बॉलिंजर से बाहर भागे जा रहा है, ठीक है, कंटिन्यू बाहर भाग रहा है। तो यहाँ क्या हुआ था, यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे भी हुआ था, जब ये बहुत ज़्यादा बाहर आया तो क्या हुआ, नीचे गिरा। वही चीज़ यहाँ पे हुआ है, ठीक है। कल के दिन ये बहुत ज़्यादा ही बाहर चला गया था, एक्चुअली पिछले दिन भी चला गया था, लेकिन कल के दिन तो बहुत ही ज़्यादा बाहर चला गया, उसी की वजह से अभी ये थोड़ा सा नीचे गिरा है, ठीक है। तो लोगों का जिसका ज़्यादा प्रॉफिट बनता है ना, वो फियर में भी बहुत ज़्यादा रहते हैं। तो saksoft एक ऐसा शेयर है जिसने आ, कई सारे लोगों का पैसा बहुत बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया, ठीक है। मल्टी बैगर जो बोलते हैं ना, ये मल्टी बैगर स्टॉक है। ये देखिए, ये है इसका मंथली कैंडल्स का चार्ट। देख सकते हैं पहले जो है ये स्टॉक बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा था, कहाँ तक, कोविड तक। कोविड के बाद देखिए इसमें क्या तेज़ी आई है। यहाँ बीच में थोड़ा सा नीचे गिरा था, लेकिन फिर उसके बाद देखिए तेज़ी। तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे परसेंटेज में इसने पैसा डबल डबल करके दिया है, कई गुना करके दिया, डबल नहीं कई गुना करके दिया है, ठीक है। तो इसमें अभी डरने वाली कोई न्यूज़ ऐसी आई नहीं है मार्केट में, ये जस्ट ओवर बॉट जोन में चल रहा था इसलिए ये थोड़ा सा गिरा है। अगर आज ज़्यादा गिर गया है तो कल ये फिर से ग्रीन में चलना शुरू हो जाएगा। इवन अगर अगले एक दो दिन भी ये गिरता है, दस परसेंट तो नहीं गिरना चाहिए, अगर दस दस परसेंट गिरता है तब कुछ ना कुछ इसमें न्यूज़ आने वाली हो सकती है। अदरवाइज़ अगर छोटे मोटे रेड कैंडल्स आपको एक दो दिन और दिख जाते हैं तो इसमें उतना पैनिक होने वाली कोई बात नहीं है। मुझे लगता है काफ़ी लोग इसमें प्रॉफिट में होंगे ही अगर आपने बेस में इसमें इन्वेस्टमेंट किया होगा तो। अदरवाइज़ अगर आपने यहाँ यहाँ कहीं इन्वेस्टमेंट किया है तब तो डरने वाली बात है ही है। ये इन्वेस्टमेंट यहाँ यहाँ करना तो वैसे भी सही नहीं है ओवरबॉट जोन में, ठीक है। तो न्यू इन्वेस्टर्स इसमें इन्वेस्टमेंट करने से बच सकते हैं अभी, आ, और जब इसमें कभी इन्वेस्टमेंट का चांसेस बनेगा तो मैं एक नया वीडियो उस पर बना दूंगा। तो ये वीडियो सिर्फ इसीलिए था कि saksoft में अभी फ़िलहाल के लिए कोई ऐसी बुरी न्यूज़ नहीं है, सिर्फ ओवरबॉट जोन की वजह से आज इसमें टेन परसेंट का नुकसान दिख रहा है, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।